मैं अपनी स्किन को ग्लोइंग बनाने के लिए रात को सोने से पहले क्या करती हूँ, आज के इस वीडियो में आप लोगों से शेयर करने वाली हूँ। तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा और लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। दोस्तों, मैं आप लोगों से हमेशा कहती हूँ कि हेल्दी रहने के लिए रोज़ाना एक गिलास दूध ज़रूर पीना चाहिए। मैं शुरू से रोज़ाना दूध ज़रूर पीती हूँ। या तो मैं सिंपल दूध पीती हूँ या फिर फ्लेवर के लिए कुछ डाल के या केसर, हल्दी कुछ भी डाल के मैं ज़रूर पीती हूँ। ज़्यादातर मैं दूध में केसर डाल के पीती हूँ। केसर सिर्फ सेहत के लिए ही नहीं इस्तेमाल किया जाता है, बल्कि यह सुंदरता को भी बढ़ाता है। रोज़ाना केसर दूध के सेवन से स्किन हेल्दी रहता है। केसर में एंटीऑक्सीडेंट और एंटी इन्फ्लामेटरी गुण मौजूद है। इसके अलावा इसमें fibre, potassium, vitamin C, manganese, iron भी मौजूद है, जो कि कई तरह की बीमारियों से हमें बचाता है। केसर पाचन को बेहतर बनाता है, दिमाग को भी तेज करता है। केसर वाला दूध खासकर महिलाओं के लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद है। यह त्वचा को निखारता है, पीरियड में होने वाले दर्द से राहत दिलाता है। यह चेहरे से दाग धब्बों को दूर करता है और स्किन को ग्लोइंग बनाता है। ज़्यादातर लोग यह मानते हैं कि केसर वाला दूध प्रेगनेंसी के टाइम में ही पीना चाहिए, बट ऐसा नहीं है। आप इसको रोज़ाना पी सकते हैं, रेगुलर पी सकते हैं। इसके कई फायदे हैं। यह दिमाग को तेज करता है, पेट संबंधी बीमारियों को दूर करता है, स्किन को ग्लोइंग बनाता है। अगर आपको विश्वास नहीं है तो आप किसी डॉक्टर से भी पूछ सकते हैं। अगर आप रोज़ाना एक गिलास दूध पीते हैं तो इससे जल्दी आप बूढ़े नहीं होंगे, इससे बुढ़ापा का असर जल्दी नहीं होता है। मैं तो मॉर्निंग में और रात को सोने से पहले डेली दो बार दूध पीती हूँ। आप भी अपने डाइट में दूध को शामिल कीजिए और बुढ़ापा से बचिए, अपने स्किन को हेल्दी बनाइए और अपने आप को भी हेल्दी रखिए। आई होप कि आज का वीडियो आपके लिए हेल्पफुल हो। आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और मेरे चैनल पर इंगेज रहिए। और आजकल मेरे चैनल पर डेली वीडियो जा रहे हैं तो प्लीज़ आप लोग देखिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, थैंक यू.